नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORY. INSIDE STORY में आज बात होगी विपक्ष की। जी हां, विपक्ष बिखरा हुआ नजर आ रहा है, टूटा हुआ नजर आ रहा है और इसकी वजह यह है कि एक तरफ Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकले हैं, 30 तारीख को वो यात्रा समाप्त हो रही है और उसमें उन्होंने विपक्षी दलों को बुलाया है कि आप सभी लोग एक छतरी के नीचे आइए। दूसरी तरफ आज एक अलग परिस्थिति देखने को मिली कि KCR ने कुछ विपक्षी जो दल हैं उनको बुलाया और एक साथ बैठकर एक रैली की। तो ये जो विपक्ष बिखरा हुआ सा नजर आ रहा है, 2024 में क्या ऐसा विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगे या फिर भारतीय जनता पार्टी के आगे टिक पाएगा, ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। हमारे साथ डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार जुड़े। संजीव जी, 2024 अब ज्यादा दूर नहीं है और उससे पहले जो भूमिका है वो बनने लगी है। Rahul Gandhi अपनी भूमिका बना रहे हैं, congress अपनी भूमिका बना रही है, लेकिन KCR कुछ और ही खिचड़ी पका रहे हैं। वो पहले भी मिलते रहे हैं कई नेताओं से, अब एक तेलंगाना में आकर एक रैली करना और तमाम नेताओं को इकट्ठा करना, क्या संदेश देने की कोशिश?
आ, मैं दो तस्वीरें देख रहा हूं। कल प्रधानमंत्री ने दिल्ली में जो कार्यकारिणी की बैठक हुई भारतीय जनता पार्टी की, उसमें कहा कि आप उन वोटरों के पास भी जाइए जिन वोटरों के बारे में आपको यकीन है कि वो आपको वोट नहीं देंगे। आप पसमांदा समाज के पास भी जाइए, आप चर्चेस की भी यात्रा किया कीजिए, आप क्रिश्चियन समुदाय के पास भी जाइए। उन नए वोट बैंक्स में घुसने की कोशिश की जा रही है बीजेपी के द्वारा, जो अब तक बीजेपी के वोट बैंक नहीं रहे हैं।
हम्म,
2024 की तैयारी के तौर पर यह एक तस्वीर है। दूसरी तस्वीर वो जिसकी चर्चा आपने की, विपक्ष में जो एका की बात हमेशा होती रही है, वो एका की तस्वीर किस तरह से उभर कर सामने आ रही है, उसकी एक बानगी ये है कि आज आपने सही बताया कि KCR यानी कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री k chandrasekhar rao, उन्होंने खम्मम में एक सभा की है जिसमें कि चार मुख्यमंत्री मौजूद थे।
हम्म,
चार मुख्यमंत्री यानी कि खुद KCR तेलंगाना के मुख्यमंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री और केरल के मुख्यमंत्री और उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े विपक्ष के नेता akhilesh yadav मौजूद थे। इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हमले बोले। इन चार राज्यों में या पांच राज्यों में अगर हम लोकसभा की सीटें देखें तो 176 है।
हम्म, हम्म,
अगर आप पंजाब, दिल्ली और तेलंगाना और केरल और उत्तर प्रदेश की सीटें आप जोड़ लेते हैं तो 176 सीटें दिखे।
हम्म, केरल,
इन्होंने congress को न्योता नहीं दिया
हम्म,
कि आप आइए इसमें शामिल होइए।
हम्म,
और congress ने इनको न्योता नहीं दिया, के, k chandrasekhar rao को न्योता नहीं दिया।
हाँ। हम्म। हम्म।
congress ने न्योता दिया akhilesh yadav को कि आप आइए यात्रा में हमारे साथ चलिए उत्तर प्रदेश में, वो उसमें नहीं गए, समय नहीं निकाल पाए, लेकिन वो दूर खम्मम चले गए
हम्म। हम्म। वहाँ मुलाकात कराए
और वहां मुलाकात हो रही थी। इसी बीच लखनऊ में आज mayawati जी की पार्टी भी एक बैठक कर रही थी और मंडल के अध्यक्षों को साथ लेकर के उनको किस तरह से चुनाव लड़ने की ट्रेनिंग देनी है और बताना है कि अपने वोट कैसे कंसोलिडेट करो।
हम्म। हम्म।
अचानक से वो सक्रिय हो गई हैं और उन्होंने कह रख दिया है कि हम किसी के साथ नहीं लड़ेंगे, अकेले लड़ेंगे।
हम्म।
जबकि साथ लड़के उनको 10 सीटें मिल चुकी हैं लोकसभा की पिछले चुनाव में, लेकिन इस लोकसभा में वो कहती हैं कि हम अकेले लड़ेंगे, तो ये भी बात समझ में नहीं आती है।
हम्म। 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 हम्म।
और उधर ममता बनर्जी, मेरी जानकारी है कि उन्हें भी खम्मम बुलाया गया था, लेकिन वो मेघालय चली गई और उन्होंने कहा कि मैं वहाँ कार्यक्रम लगा है, मेघालय जाऊंगी।
हम्म।
तो ये विपक्ष की तस्वीर दूसरी तस्वीर है।
हम्म।
तो जाहिर है कि एक डिवाइडेड विपक्ष जो है
हम्म।
वो जिस वजह से भी डिवाइडेड है, बटा हुआ है, या जिसकी वजह से भी बटा हुआ है, वो भारतीय जनता पार्टी के लिए तो फायदे का सौदा है।
हम्म। आपने कहा किसकी वजह से बटा हुआ है, कौन लगता है इसके पीछे, और इस बटे हुए विपक्ष से सबसे ज्यादा फायदा किसे होने वाला है?
दो बातें हैं, या तो देखिए जिस वजह से बटा हुआ है और जिसकी वजह से बटा हुआ है।
हम्म। हम्म।
जिस वजह से बटा हुआ है वो तो नेतृत्व का सवाल है।
हम्म।
ममता बनर्जी को ये लगता है कि वो दरअसल भारतीय जनता पार्टी को जिस तरीके से हराने में सफल हुई है बंगाल में, तो जो एक नेशनल मोर्चा है बीजेपी के खिलाफ, उसकी सरपरस्त वो होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसी वजह से वो किसी congress के कार्यक्रम में या फिर किसी KCR जैसा आज खम्मम में कर रहे थे उन कार्यक्रमों में अमूमन शामिल नहीं होती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि गोलबंदी का ये कार्यक्रम हमें करना है।
हम्म। हम्म।
सरपरस्ती का सवाल, नीतीश कुमार सरपरस्ती की एक अपनी धारा चला रहे हैं, कहते हैं हमें तो प्रधानमंत्री का उम्मीदवार नहीं होना है, सबों को जोड़ना है, यानी कि हमारी सरपरस्ती सबों को जोड़ने में रहेगी।
हम्म।
जाहिर है कि आप कह नहीं रहे हैं, लेकिन निशाना वही है कि हम ही हैं उम्मीदवार, सरस्पत सर, सरपरस्ती के दूसरे उम्मीदवार arvind kejriwal, उन्होंने तो भारतीय जनता पार्टी को आ, दिल्ली में हराया, congress को सत्ता से अपदस्थ किया पंजाब में और अपनी जगह बना ली गुजरात में।
हम्म।
उन्हें लगता है कि वो तो एकदम नया दल और बड़े ही लेटेस्ट तरीके से बीजेपी को टक्कर देने वाला दल, तो उनके ही गोलबंदी में ये विपक्षी एकता होनी चाहिए।
हम्म।
सरस सरपरस्ती के ये तीसरे उम्मीदवार।
हम्म।
congress वो हमेशा से मानती आई है कि भाई वो तो एक ध्रुव है पार्टी, एक पूरे देश की राजनीति की, तो सरपरस्ती तो उसका जन्मसिद्ध अधिकार है।
हम्म। हम्म।
तो वो पठानकोट में कल रैली करने वाली है, उसके बाद तीस तारीख को सभी विपक्षी दलों को उन्होंने बुला लिया है कि आप आइए, गोलबंदी जो होगा बीजेपी के खिलाफ वो हम करेंगे, सरपरस्ती के ये चौथे उम्मीदवार, पांचवें छठे भी होंगे मुझे यकीन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तो है वजह ये,
हम्म।
एक तो ये वजह है जिसकी वजह से आज हो रहा है कि आप सारा विपक्ष अलग अलग आपको नजर आता है। पर दूसरी तरफ देखिए कि कोई तो है जो प्रायोजित कर रहा है।
हम्म।
ऐसा क्यों है कि सब बटे हुए नजर आते हैं?
हम्म।
बीजेडी बीजेपी के खिलाफ लड़ती है पर वो किसी भी विपक्ष के साथ नहीं आना चाहती है। उड़ीसा के बीजू जनता दल की बात कर रहा हूं, पटनायक साहब की बात कर रहा हूं।
हम्म। हम्म। पटनायक साहब, हम्म।
जब कभी भी कोई मौका आता है तो विपक्ष में रहते हुए जो वाईएसआर congress है वो साथ दे जाती है,
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ रहते हुए भी वो बीजेपी के साथ खड़ी हो जाती है। mayawati जी चुनाव के दौरान एकदम शांत रहीं और उन्होंने कोई हरकत नहीं दिखाई जब 2022 के चुनाव आए।
हम्म।
यहाँ तक कि कई मीटिंग्स जो कि उनके वर्कर्स उम्मीद कर रहे थे वो मीटिंग कायदे से हुई भी नहीं।
हम्म।
लेकिन अभी चुनाव के ठीक पहले से उन्होंने अलग चुनाव लड़ने का उन्होंने मन बना लिया है। तो 2014 में अलग लड़ करके जितनी सीटें आई थी उससे कहीं ज़्यादा 2019 में साथ लड़के आई बसपा के।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद उन्होंने गठबंधन तोड़ लिया, गठबंधन टूट गया, अलग हो गई और विधानसभा चुनाव में वो नहीं लड़ी
हम्म।
सपा के साथ। अब कह रही हम नहीं लड़ेंगे।
हम्म।
तो ये सब कुछ उधर ममता बनर्जी न खम्मम जाने के लिए तैयार हैं और न congress के, के यूँ कहें कि नेतृत्व में जो गोलबंदी हो रही है विपक्षी, उसके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बयान दिया है उन्होंने, ऐसा भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर वो कैसे उस दल को टक्कर दे सकते हैं ये तमाम मिल करके।
और बिहार की क्या स्थिति है?
और बिहार में पाँच जनवरी का उदाहरण ले लीजिए कि खड़गे साहब अपनी यात्रा निकाल रहे हैं, है?
एक यात्रा। हम्म। हम्म।
और इधर नीतीश जी अपनी समाधान यात्रा निकाल रहे हैं। एक ही दिन दोनों नेता बिहार के अलग अलग जगहों से दो यात्राएं, तो कहां है विपक्षी एकता?
हम्म। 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 तो सामंजस्य नहीं बैठा पा रहे हैं।
देखिए, लक्ष्य तो सबका एक है कि भारतीय जनता पार्टी को हम हराना चाहते हैं, लेकिन सबों की महत्वाकांक्षाएं आ रही आ रही हैं और कुछ की जिनकी महत्वाकांक्षाएं नहीं हैं उनकी मजबूरियां आ रही आ रही हैं।
लेकिन महत्वाकांक्षाएं भी तो हैं। हम्म।
ये भी कहा जा रहा है कि कुछ लोग किसी वजह से, कुछ लोग ईडी वजह से, कुछ लोग सीबीआई की वजह से, कुछ लोग कुछ और वजह से, वो सबके सब जो है इस बात को लेकर के मजबूर हैं कि एक साथ हम नहीं आए। तो क्या अभी से वॉकओवर दे दिया है बीजेपी को इन कुछ विपक्षी दलों ने? क्या congress जिस तरह से गोलबंदी करना चाह रही है और Rahul Gandhi का प्रयास लोगों को अभी तक ईमानदार लग रहा है क्योंकि इतनी लंबी यात्रा कोई झूठी वजहों से तो करता नहीं है, तो क्या Rahul Gandhi के साथ नहीं जुड़ना ये भी तय कर देगा कि तीसरा विपक्ष तीसरे मोर्चे की तैयारी में है और वो जो तैयारी है वो दरअसल विपक्षी वोटों के ध्रुवीकरण की तैयारी है, जैसा कि गुजरात में हम लोगों ने देखा, arvind kejriwal अलग लड़े, congress अलग लड़ी और नतीजा ये हुआ कि भारतीय जनता पार्टी की ऐसी जीत हुई जो कि कभी नरेंद्र मोदी जब वहाँ के मुख्यमंत्री थी तब भी नहीं हुई थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो गोलबंदी का सवाल है, ये गोलबंदी का सवाल ही अपने आप में विपक्ष की ताकत है और इस गोलबंदी के सवाल पर बीजेपी प्रश्न चिन्ह नहीं लगा रही है, या जो अगर लगा भी रही है तो वो परोक्ष लगा रही होगी, प्रत्यक्ष से तो वही लोग लगा रहे हैं जिन्हें गोलबंद होना है।
हम्म।
तो ऐसे में टक्कर कहाँ दे पाएंगे?
हम्म।
फायदा बीजेपी का है, वो बड़ा स्पष्ट है।
इतिहास के पन्नों को पलटें तो एक दौर में जब 400 से ज़्यादा सीटें congress के पास और एक शख्स आता है और वो सबको गोलबंद करता है और फिर जीतता भी है, congress को सत्ता से बाहर कर देता है, जेपी की बात, तो वैसा नेतृत्व आज के टाइम पे कोई दे पा रहा हो, वो KCR अपनी टीम एक अलग बना रहे हैं या फिर Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा के जरिए जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, दोनों में नजर नहीं आता है बीजेपी के आगे अगर देखें तो।
देखिए, एक तो आप वीपी सिंह और जेपी की बात कर रहे हैं, ये ये शख्सियत जो थी ये एक ऐसे विचारधारा से आती थी जिसमें कि गैर कांग्रेसवाद को उन्होंने आत्मसात किया और बहुत काम किया लोगों को जोड़ने में। कोई अपना पद उनके पास उस वक्त नहीं था कि हम यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। वीपी सिंह ने जब नवासी में जोड़ा तो उन्होंने वित्त मंत्री का पद त्याग किया था। राजीव गांधी 400 सीटों के साथ आए थे, वो पद त्याग किया, वित्त मंत्री थे, नंबर दो कहलाते थे, और फिर वो गोलबंदी करने निकले बोफोर्स के सवाल पर।
हम्म हम्म
उसके पहले जेपी जेपी की राजनीति करीब करीब खत्म हो गई थी अचानक, और वो वो उन्हीं जब वो उनका देहांत हुआ, वो आंदोलन के दो तीन साल के भीतर ही हो गया।
हम्म। हम्म।
तो यानी कि वो अपने जीवन के आखिरी चरण में थे, उन्हें कुछ नहीं चाहिए था। पर जो वैचारिक एक सहमति थी और वैचारिक जो धरातल था वो आज से ज़्यादा मजबूत था संभवतः।
हम्म।
अपने ऊपर मुझे कोई समस्या नहीं है, न वीपी सिंह को अपनी सरकार से राजीव गांधी डरा पाए थे, न जेपी को इंदिरा जी डरा पाई थी अपनी सरकार से, कोई ईडी सीबीआई का मसला नहीं था।
हम्म।
और वो तैयार हो गए एक ऐसे नेता के तौर पर जिन्हें खुद नहीं चाहिए, जेपी को खुद कुछ नहीं चाहिए था।
हम्म।
और उन, उनके उनके आंदोलन के लाभार्थी तो जनता पार्टी वाले हुए, जिसमें कि मुरारजी और बाद में चरण सिंह प्रधानमंत्री हुए।
हम्म।
उन्होंने अपने लिए कुछ नहीं मांगा। वीपी सिंह आंदोलन उनका चला, वो प्रधानमंत्री हुए और उसके बाद वो सरकार जब चली गई तो उनसे दोबारा छियानवे में पीएम बनने के लिए कहा गया था, जब congress को सीटें नहीं आई थी और फिर से एक यूनाइटेड फ्रंट की सरकार बननी थी, उन्होंने उस वक्त मना कर दिया था।
हम्म।
तो वो दौर अलग नेताओं का था। आज की तारीख में KCR को प्रधानमंत्री बनना है तो ममता को भी बनना है, तो arvind kejriwal भी कल कह रहे थे कि कल को हमारी सत्ता दिल्ली में होगी। दिल हाँ, नीतीश जी तो हमेशा से अपने आप को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार मानते आए हैं और एक वक्त था जब देश भी मानता था उनको, लेकिन अब थोड़ा संशय होने लग गया है।
हम्म, नीतीश जी भी। हम्म। हम्म।
congress को तो हमेशा से ये बात लगती है कि प्रधानमंत्री तो उसका बनता ही रहा है, Rahul Gandhi उपयुक्त उम्मीदवार है।
हम्म।
खुद Rahul Gandhi कभी नहीं कहते हैं, लेकिन उनके जितने भी नेता हैं, पिछले दिनों कमलनाथ जी कह रहे थे और बाकी लोग कहते ही रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में जो पद है वो लोगों को परेशान कर रहा है। और भारतीय जनता पार्टी मान लीजिए अगर कोई प्रयास करती है और विपक्षी एका नहीं होने देती है तो इसमें गलत क्या है?
हम्म।
ये तो सियासत है।
अच्छा, विपक्षी एकता इसलिए भी नहीं हो पाती है क्योंकि बस सीधे सीधे अगर थोड़ा हार्श हो जाऊं, सब करप्ट है। अगर congress पे यही तो तोहमत लगती है कि आप करप्ट पार्टी हैं, आपने टू जी थ्री जी जीजा जी सब कुछ दे दिया इस देश को, तो अगर ये चीज़ें आपके टाइम पे हुई हैं तो आप भी सही से खड़े नहीं हो पाते, आपकी रीढ़ भी तो नहीं है कि आप मुकाबला कर पाएं सामने वाले का। ऐसे तमाम पार्टियां हैं। mayawati कभी-कभी बोलने लगती हैं, वैसे जहां बोलना चाहिए वहां नहीं बोलती हैं, कभी-कभी शांत भी रहती हैं, तो कुछ वजह तो उनके साथ भी जुड़ी हुई हैं। तो तमाम ऐसे दल हैं जो कहीं ना कहीं संदेह के घेरे में खुद ही आते हैं, इसलिए भी एक साथ जुड़ नहीं पाते हैं, वो वो ठसक के साथ कह नहीं पाते हैं आम आदमी के सामने कि नहीं हम इनके साथ हैं।
पिछले आठ सालों में इस सरकार के खिलाफ जो मौजूदा सरकार है, करप्शन का एक भी मामला नहीं आया।
हम्म। हम्म। एक राफेल का था, लेकिन वो हम्म, सुप्रीम कोर्ट ने कहा।
सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कोई गड़बड़ी नहीं है, एक भी मामला नहीं है।
हम्म।
इनकी राज्यों में जो सरकारें चल रही हैं वहां से नहीं आया।
हम्म।
कोई अधिकारी रिश्वत में पकड़ा गया इनके दौर का, ऐसा भी मामला नहीं आया।
हम्म। और जो लोग पकड़े जाते हैं फिर उनको फिर बाहर,
हाँ, पर वैसा तो मामला ही नहीं है।
छोटे मोटे जो मामले, हाँ, जो मामले आते हैं उनको निपटा लेते हैं।
तो आप क्या समझते हैं कि अगर यही सब सामने नहीं आया है तो कुछ हुआ नहीं होगा क्या?
हम्म। हम्म।
तो अगर मामले सामने नहीं आए तो प्रबंधन है, ये भी हो सकता है, या फिर सब के सब निर्दोष हैं, ये भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये जो लोग पहले से फंसे हुए हैं, जिन मुश्किलों की आप बात कर रहे हैं, वो मुश्किल जो है जनता के लिए बहुत मायने नहीं रखते हैं, पर उन दलों के लिए जरूर रखते हैं जिनके लोग फंसे हुए हैं।
हम्म।
मैं आरजेडी की बात कर रहा हूं।
हम्म।
आरजेडी के तमाम नेता आज की तारीख में करप्शन के मामले में फंसे हुए हैं। उनके वोट बैंक को कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे, लेकिन उनकी अपनी जो इच्छाएं हैं कि भाई हम बड़े नेता बने, वो लालू जी चुनाव ही नहीं लड़ सकते हैं क्योंकि कन्विक्टेड हो गए करप्शन के केस में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तेजस्वी जी पर भी मामले हैं, मामले उनकी सिस्टर्स पे भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये समझ नहीं आता है कि क्या ये एक लीवर ऑफ कंट्रोल है जिसके ज़रिए इन्हें कंट्रोल किया जाता है, और उस कारण से एक नैतिक बल भी इनके पास नहीं आता है कि सब एक दूसरे की नेतृत्व को स्वीकार कर लें।
चलिए चलिए, भ्रष्टाचार नहीं हो सकता है, भ्रष्टाचार से आम जनता को ज़्यादा मतलब नहीं हो सकता है। मान लीजिए हम जैसे गए तो सौ रुपये किसी ने ले लिया, काम कर दिया, तो चलिए हम लोग कहते हैं चलिए जल्दी काम हो गया, चलिए उस वो चीज़ फ़र्क नहीं पड़ता होगा। लेकिन महंगाई, बेरोजगारी, तमाम मुद्दे हैं, उस वो भी तो लीवर नहीं बन पा रहा है। मेन चीज़ तो ये भी है, क्योंकि हमने कोविड में जिस तरह के हालात हुए, उसके बाद 2019 का चुनाव हुआ, इलेक्शन देखिए आप, तमाम यूपी में इलेक्शन हुए, तमाम जगह पे इलेक्शन हुए, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। तो लीवर तो वो भी नहीं है, तो लीवर है कहाँ फिर?
तो भारतीय जनता पार्टी ने ने इस बात को लेकर के कन्विंस किया है अपने वोट बैंक को, अपनी मजबूरियों से अवगत कराया है कि भाई अगर हम गड़बड़ हमसे हुई तो उसकी वजहें थी,
तो नब्ज कौन सी है वो? हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह से कन्विंसिंग विपक्ष में जो दल बैठे हुए हैं वो नहीं करा पा रहे हैं। आपने कहा करप्शन का असर नहीं होता है, पर जो एक विक्टिम का छवि होता है, विक्टिम की छवि जो अगर नेतृत्व से चली जाती है तो वो विपक्ष से सत्ता पक्ष नहीं बन पाता है।
हम्म। हम्म।
ये भारतीय राजनीति का नियम रहा है।
हम्म।
आज Rahul Gandhi आपको वो पैदल चलता हुआ व्यक्ति, उसके प्रति पब्लिक सिंपथी बढ़ी है और इस कारण से वो आप उसका नेतृत्व थोड़ा ज़्यादा वजनदार लग रहा है।
हम्म। हम्म।
करप्शन है और अगर किसी पे चस्पा है वो तो वो असर करता है, वो पब्लिक सिंपथी उनसे छीनता है।
हम्म।
वो ऐसा नहीं है कि आ, कोई बहुत आगे आकर के ये कह सकता है कि जी हम तो बहुत पाक साफ हैं। उनके गिरबान में झांकें और करप्शन दिखाई पड़े तो असर तो होता है, पर प्रश्न यहाँ ये नहीं है कि कितना असर होता है, प्रश्न ये है कि क्या जनता के सामने कोई विकल्प है, क्योंकि असल में तो आपको उन्हीं से चुनना है।
हम्म।
कोई विपक्ष में करप्शन से फ्री है ऐसा कोई दल है नहीं।
हम्म।
ज़्यादातर दल अमूमन उससे मुलव्विस हैं। वो मामले कहीं आय से अधिक संपत्ति के मामले समाजवादी पार्टी के नेताओं पर चल रहे हैं, आरजेडी के नेताओं पर चल रहे हैं।
हम्म।
फिर वो गोलबंदी की जो बातें होती हैं, ममता बनर्जी के भतीजे पर इतने मामले चल रहे हैं, वो गलत भी हो सकते हैं, सही भी हो सकते हैं।
हम्म।
राजनीति फिलहाल उसे परे रखते हुए अगर मान लीजिए कि एक गोलबंदी की स्थिति को बनाने की कोशिशें हुई तो प्रश्न यहाँ ये है कि क्या वो जो मामले थे वो बीच में आ रहे हैं?
हम्म। नहीं, तो यही तो बीजेपी इसी चीज का तो फायदा उठाती है, कहती है सारे जो बेईमान लोग हैं वो एक तरफ हो रहे हैं, अपना अपना एक गुट बना रहे हैं, लेकिन हम क्योंकि ये हैं, हमने इतना कुछ दे दिया है देश को और ये सब करप्ट लोग हैं, ये बातें सामने आती हैं तो जनता फिर फ्लक्चुएट होने लगती है इधर से उधर।
तो इसका मतलब ये हुआ कि आज की तारीख में अगर विपक्ष एक नहीं है नेतृत्व के सवाल पर, बीजेपी से लड़ने के प्रश्न पर, तो ये बहुत सोची समझी रणनीति का हिस्सा है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये रणनीति ऐसा नहीं है कि विपक्ष को पता नहीं है।
हम्म।
अलग अगर हैं हम तो हम जानबूझकर अलग हैं। देश की जनता को ये समझने की जरूरत पड़ेगी कि वो अगर खम्मम में एक बैठक हो रही है, बड़ी मीटिंग हो रही है, एक पठानकोट में हो रही है और श्रीनगर में हो रही है, खम्मम वाले के लिए समय मिल रहा है, पठानकोट पठानकोट वाले के लिए अभी तक समय मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये पता नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसका मतलब है कि ईमानदार लड़ाई आप नहीं लड़ रहे हैं। विधानसभा चुनाव में अकेले लड़ करके हार हुई है बीएसपी की,
हम्म।
और बावजूद उसके लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर ईमानदार प्रयास है क्या, इस पर बहस की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
और अगर इस तरह से राजनीति चलेगी तो जाहिर है कि जो गैर भाजपा वोट है उनके पास विकल्प नहीं है, वो इन्हीं टुकड़ों में बटे हुए नेताओं को वोट देते रहेंगे, है ना, और कोई रास्ता उनके पास तो नहीं निकलेगा।
हम्म।
और दिन पर दिन मैं देख रहा हूं बहुत से ऐसे लोग जो कल विरोध कर रहे थे भारतीय जनता पार्टी का, आज वो शामिल हो रहे हैं उसमें, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनका जो तरीका है वो इधर के वालों के तरीके से क्या बेहतर है।
हम्म।
आज मनप्रीत बादल वित्त के अच्छे जानकार हैं, पहले वो congress के साथ थे, अकालियों के साथ थे, फिर congress के साथ हुए, आज उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिया और बहुत से लोगों ने ज्वाइन किया है।
हम्म। हम्म।
मैंने पाया है कि चाहे वो अकलियत वोट बैंक की बात हो, आउटरीच बनाने की कोशिश कर रहे हैं मोदी। तो ऐसे में ये जो टुकड़ों में बटा विपक्ष है, ये कितना कर पाएगा अगर इसी तरह से अलग-अलग रहा, इस पर तो बड़ा प्रश्न चिन्ह है।
दबाव भी एक नजर आता है क्या विपक्ष के ऊपर? जैसा आपने बात की ना कि केसेस निकल आएंगे, तो वो वो एक दबाव आ, क्या नजर आता है कि आप इनके साथ जाएंगे तो फिर आपकी भी फाइलें खुलेंगी? इसीलिए मैंने करप्शन वाली वो बात की थी कि यहाँ पे ईमानदार नहीं है लोग, ईमानदार होते, जैसे आपने कहा ना कि एक दौर में ईमानदार थे, एक एक, एक विचारधारा थी।
पर उससे ज्यादा, उससे ज्यादा दबाव से ज्यादा स्वार्थ है।
हाँ।
देखिए, अखिलेश जी लड़ते तो हैं बीजेपी के खिलाफ, ऐसा थोड़ी है कि नहीं लड़ते हैं, पर वो साथ नहीं आना चाहते हैं congress की।
हाँ। हम्म।
बीएसपी की बात छोड़ दीजिए, वो साथ अगर आना चाहते तो आपको मार्च में दिखाई पड़ते।
लड़ भी तो चुके हैं एक बार साथ में।
हाँ, उन्हें लगता है फायदा नहीं है।
हम्म।
वो आपको जम्मू में या श्रीनगर में जो कार्यक्रम होने वाला है उसके लिए वो तैयार दिखाई पड़ते।
हम्म।
तो केवल वो केसेस ही नहीं है, केसेस हो सकता है एक दो नेताओं के मामले में हो।
हम्म।
नीतीश कुमार और खड़गे अलग-अलग क्यों थे? वहां तो कोई केसेस का मसला नहीं है।
हम्म।
ये स्वार्थ है और वो सूत न कपास और लट्ठम लट्ठा अभी से हो रहा है, अभी से तो वो एक होकर के लड़ पाएगा विपक्ष, इस बात की संभावना अभी से मुझे लगता है कम है और खम्मम ने यह साबित कर दिया।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संजीव जी जुड़ने के लिए। तो हमारे जो दर्शक हैं वो भी बता सकते हैं कि उन्हें क्या लगता है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है, दूसरी तरफ विपक्ष है। विपक्ष में भी दो रास्ते निकलते हुए नजर आ रहे हैं, दो तरफ लोग चलते हुए नजर आ रहे हैं। एक तो Rahul Gandhi हैं जो कि भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकले हैं, तीस तारीख को उसका समापन है और उसमें एक भीड़ जुटने वाली है, सियासी भीड़। दूसरी तरफ KCR ने भी अपना एक अलग गुट बनाना शुरू कर दिया है। अब इस दोनों गुट क्या आपस में लड़ेंगे और दोनों गुट क्या एक होकर भारतीय जनता पार्टी से लड़ेंगे, इसको लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.